नमस्कार, मैं advocate naresh kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, Writ Petition के बारे में आपने सुन रखा होगा और आप ये भी जानते होंगे कि हाई कोर्ट और Supreme Court को किसी मैटर में रिट जारी करने का पावर होता है। लेकिन रिट का मतलब क्या है, ये कब जारी की जाती है और कब नहीं, और कितने टाइप की होती है, आज के वीडियो में हम यही बात करेंगे। वीडियो छोटा है लेकिन इम्पोर्टेंट भी, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। आगे बढ़ने के पहले मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए यूजफुल लीगल नॉलेज के वीडियोस हम रेगुलर पोस्ट करते रहते हैं। रिट को बहुत सिंपल शब्दों में समझने की कोशिश करें तो रिट का मतलब ऐसे लिखित आदेश से है जो हाई कोर्ट और Supreme Court किसी सरकार को या स्टेट को या स्टेट की डेफिनेशन में आने वाली किसी अथॉरिटी को या लोअर जुडिशियरी को जारी करती है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के article 32 में Supreme Court को रिट जारी करने का पावर होता है और हाई कोर्ट्स को article 226 में रिट जारी करने का पावर होता है। यहाँ हमें ये भी समझना जरूरी होगा कि रिट जारी क्यों और कब की जा सकती है। तो हमारे राइट्स यानी अधिकार दो टाइप के होते हैं। पहला तो लीगल राइट्स, जिनके बारे में सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे कानून बना रखे हैं, और दूसरे हैं constitutional rights, जो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 12 से 35 में दिए हुए हैं। लीगल राइट्स के प्रोटेक्शन के लिए सरकार टाइम टाइम पर कानून बनाती रहती है और हमारे किसी भी लीगल राइट का हनन होने पर हम कोर्ट जा सकते हैं। जैसे आपने किसी व्यक्ति को रुपए उधार दिए और वो वापस नहीं दे रहा है, तो आपको अपने दिए रुपए वसूल करने का लीगल राइट है, जिसके लिए आप कोर्ट में वसूली का दावा कर सकते हैं। या फिर मान लीजिए आपकी प्रॉपर्टी पर कोई और व्यक्ति पोजेशन करता है, तो भी आपको अपनी प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने का राइट है, जिसके लिए कोर्ट में दावा पेश किया जा सकता है। इसी तरह से जो अधिकार हमें कॉन्स्टिट्यूशन से मिले हैं उनको constitutional rights कहते हैं। इन राइट्स में right of equality, right of freedom, right against exploitation, right to freedom of religion और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज वगैरह आते हैं। जो अधिकार हमें कॉन्स्टिट्यूशन से मिले हैं उन अधिकारों को प्रोटेक्ट करने की गारंटी भी कॉन्स्टिट्यूशन ही देता है। तो जब भी हमारे constitutional rights का वायलेशन होता है तो हम हाई कोर्ट या Supreme Court में Writ Petition फाइल कर सकते हैं। यहाँ क्लियर कर दूं कि जहाँ तक हो सके पहले हमें हाई कोर्ट में ही Writ Petition फाइल करनी चाहिए। यदि वहाँ से रिलीफ ना मिले तो Supreme Court जाना चाहिए।
अब ये जान लेना भी ज़रूरी है कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के प्रोटेक्शन के लिए हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट कौन-कौन सी रिट जारी करने का पावर रखता है, या यूँ कहें कि रिट के टाइप्स कितने होते हैं। तो बेसिकली रिट पांच टाइप की होती हैं, जिनमें से पहली है Habeas Corpus, दूसरी है Mandamus, तीसरी है writ of Prohibition, चौथी उत्प्रेरण रिट और लास्ट है रिट ऑफ quo-Warranto। इनमें Habeas Corpus का मतलब है बंदी प्रत्यक्षीकरण या किसी व्यक्ति के शरीर को पेश करने के लिए आदेश देना। इसके अंतर्गत हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को पावर है कि यदि किसी व्यक्ति को किसी अथॉरिटी ने गलत प्रकार से डिटेन करके यानी कि बंदी बनाकर रखा है तो उसे पेश करने के लिए आदेश दिया जा सकता है। दूसरी रिट Mandamus यानी परमादेश रिट तब जारी की जाती है जब कोई पब्लिक ऑफिसर अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने से इनकार करे और जिसके लिए अन्य कोई लीगल रेमेडी अवेलेबल ना हो, तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट उस पब्लिक ऑफिसर को वो कार्य करने के लिए आदेश देते हैं और रिट जारी कर सकते हैं। जब किसी पब्लिक ऑफिसर को सरकार को या लोअर जुडिशरी को कोई काम करने से रोकने का आदेश जारी करना हो तो हाई कोर्ट या supreme court writ of prohibition जारी कर सकता है। रिट का चौथा प्रकार है उत्प्रेरण रिट। इसके अंतर्गत हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को ये अधिकार होता है कि वो किसी भी सरकार, स्टेट या लोअर जुडिशरी से उनका रिकॉर्ड मंगवाकर उसको एनालाइज कर सकता है। लास्ट में आती है रिट ऑफ quo-Warranto, जिनमें सुप्रीम कोर्ट किसी भी पब्लिक ऑफिसर या सरकार को ये पूछ सकती है कि उनको कोई पर्टिकुलर काम करने का अधिकार किस प्रकार से प्राप्त है। ये रिट तब जारी कर, करी जाती है जब कोई पब्लिक ऑफिसर अपने पद का दुरुपयोग करते हुए कोई ऐसा काम करता है जिसे करने का उसको अधिकार ना हो। तो ये पांचों रिट के टाइप्स हैं जिनको हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ज़रूरत के अनुसार जारी किया जा सकता है। लेकिन हर मैटर में रिट फाइल नहीं की जा सकती, क्योंकि ये प्रिंसिपल भी है कि अगर आपके साथ कुछ गलत हुआ है और उसके लिए आपको कानून में कोई रेमेडी दे रखी है तो आपको लोअर कोर्ट में ही वो रेमेडी प्राप्त करने के लिए जाना चाहिए। जहां अल्टरनेटिव लीगल रेमेडी अवेलेबल है तो आप सीधे रिट फाइल नहीं कर सकते, यानी रिट केवल उन मैटर्स में ही फाइल की जा सकेगी जहां कोई और लीगल रेमेडी अवेलेबल ना हो। उम्मीद है आप रिट्स के बारे में प्रॉपरली समझ पाए होंगे। ऐसी ही लीगल जानकारियों के रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमें हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।